हेलो दोस्तों, Exam Study Classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। देखिए, आज की इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो हैं विश्व की प्रमुख झीलें। देखिए, विश्व की प्रमुख झीलें हों या भारत की झीलें हों, इनसे संबंधित कोई ना कोई प्रश्न हर किसी एग्जाम में पूछा जाता है। कभी पूछ लिया जाता कि ये झील किस देश में है, या फिर ये पूछ लिया जाता कि इस देश की जो सीमा है वो किस झील से अपनी सीमा को साझा करती है, या फिर उस झील से लगने वाले जो देश हैं वो कौन से हैं। तो इस तरह के प्रश्न हर किसी एग्जाम में, हर किसी परीक्षा में बनते ही हैं। और आज की इस वीडियो में हम केवल विश्व की प्रमुख झीलों के बारे में पढ़ेंगे और मैपिंग के साथ में पढ़ेंगे, नक्शा के साथ में, मानचित्र के साथ में पढ़ेंगे, क्योंकि मानचित्र के साथ में हम पढ़ने से हमें उस की जो लोकेशन होती है उस लोकेशन को हमें अच्छे से क्लियर हो जाती है और साथ में हमें ये भी याद भी रहता है कि वो इस झील के साथ में ये देश अपनी सीमा को साझा करते हैं या नहीं करते हैं, तो ये ये भी हमें क्लियर हो जाता है। और इसमें हम विश्व के जितनी भी झीलें हैं सभी को महाद्वीप के अनुसार पढ़ेंगे, महाद्वीप का अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो चलिए फिर ज़्यादा समय ना लेते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, विश्व की प्रमुख झीलें, इसमें हम जो बात करने वाले हैं, देखिए इतने सारे जो सभी हमारे महाद्वीप हैं, सभी की जो झीलें हैं उनके बारे में, एशिया महाद्वीप है, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, और इतनी सारी झीलों को हम देखने वाले हैं। इसमें कुछ ही झीलें हैं, छुटी होगी, ले, लेकिन जो प्रमुख हैं, मुख्य हैं, इम्पोर्टेंट हैं, वो सभी झीलें हम इसमें क्लियर कर लेंगे और मैपिंग के साथ में देखेंगे। और इससे बेहतर वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा, ये मेरी गारंटी है कि इससे बेहतर वीडियो आपको कहीं नहीं मिलने वाला। वीडियो को पूरा देखें और अपनी इन झीलों से तैयार करें और आगे फिर कभी नहीं भूलने वाले। तो इतनी सारी झीलों को हम देखेंगे और कौन महाद्वीप के अनुसार देखेंगे, किस महाद्वीप में पड़ती है, कौन से देश उसके साथ में अपनी सीमा को साझा करते हैं और किस तरह की झीलें झील है, मीठे पानी की है, खारे पानी की है, लेगून है या फिर क्रेटर झील है। तो ये सब हम पढ़ेंगे। तो चलिए फिर चलते हैं। सबसे पहले हम एशिया महाद्वीप की जो झीलें हैं इन्हें देखते हैं।
देखिए, सबसे पहली झील है हमारी कैस्पियन सागर। तो कैस्पियन सागर लिखा है विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। तो ये विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, जिसकी सीमा पाँच देशों, जिसमें तीन एशिया के हैं और दो यूरोप के देश हैं, तो ये अपनी सीमा लगाते हैं। कौन कौन से लगाते हैं देखिए, ऊपर है हमारा रशिया है, ये रशिया है, ये कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, नीचे ईरान और इधर ये अजरबैजान। तो ये पाँच देश हैं जो कैस्पियन सागर से अपनी सीमा को साझा करते हैं। और एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है इसमें, जो अजरबैजान की राजधानी है बाकू, वो कैस्पियन सागर के तट पर स्थित है। देखिए थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो ये रही बाकू, जो अजरबैजान की राजधानी है, वो कैस्पियन सागर के तट पर है और ये पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। पेट्रोलियम के प्रसिद्ध है। इनकी लिखा है अजरबैजान की राजधानी बाकू इस झील के तट पर स्थित है, जो पेट्रोलियम हेतु प्रसिद्ध है। इस झील का तटीय भाग पेट्रोलियम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। तो ये भी तो कई फैक्ट हमारे यहाँ पर क्लियर हो गई। एक तो सबसे पहले सबसे बड़े विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, पाँच देश इसमें अपनी सीमा लगाते हैं, रशिया, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान और फिर ईरान। और अजरबैजान की जो राजधानी है बाकू, वो इसी झील के तट पर स्थित है। तो ये क्लियर होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगले हमारे अरल सागर, अरल सी। देखिए एशिया की दूसरी, एशिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील और कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के मध्य स्थित है। यानी कि कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमाएँ अरल सागर के साथ में साझा होती हैं और सिर दरिया व आमू दरिया नदियों का जो मुहाना है वो इसी झील में है। यानी कि जो सिर दरिया और आमू दरिया है, इनका जो मुहाना है वो अरल सागर में है और सिर दरिया, सिर दरिया के तट पर उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद स्थित है। तो एक बार मैप में देख लेते हैं। देखिए अरल सागर, तो ये अरल सागर है ये, और ऊपर से कजाकिस्तान इसके साथ में अपनी सीमा साझा करता है और नीचे से उज्बेकिस्तान। आगे लिखा है इसमें कि सिर दरिया और आमू दरिया नदियों का जो मुहाना है वो इसी झील में है। तो नीचे से एक नदी जा रही होगी, आपको यहाँ देख रही होगी ये, तो ये आमू दरिया जो अपना पानी, जो अपना मुहाना है, वो अरल सागर में गिरा में करती है और सिर दरिया के तट पर उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद स्थित है। तो ताशकंद इसकी, इसी की जो सिर दरिया नदी है, इस नदी के तट पर है। तो अरल सागर हो गया, कैस्पियन सागर हुआ। नेक्स्ट देखते हैं हम, आगे बढ़ते हैं तो बैकाल झील जो रसिया में है, रूस में। देखिए, रूस के साइबेरिया में स्थित यह एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। मीठे पानी की झील कह दीजिए या फिर ताजे पानी की झील कह दीजिए, बात एक ही है। और विश्व की सबसे गहरी झील है, ये भी याद रखेंगे, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है, तो वो है बैकाल झील, जो कहाँ है, रूस के साइबेरिया वाला जो क्षेत्र है, साइबेरिया में स्थित है। और भ्रंश घाटी में स्थित होने के कारण इसके आकार में वृद्धि होती रहती है। इनके बेक जो झील है, बैकाल झील है, ये एक भ्रंश घाटी में है और भ्रंश घाटी में होने के कारण ये अपना जो आकार है उसमें लगातार वृद्धि होती रहती है, वृद्धि चलती रहती है। तो ये बैकाल झील है। देखिए, ये रही बैकाल झील, यहाँ पर है ये बैकाल झील। थोड़ा जूम करके देख लेते, देखिए ये बैकाल झील, ये रही बैकाल झील है, विश्व की सबसे गहरी झील है और एशिया की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की या ताज़ा पानी की झील है। तो ये याद रखेंगे, बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील रूस में पड़ती है और साइबेरिया, रूस के साइबेरिया वाले क्षेत्र में पड़ती है। चलिए आगे, अगली झील है हमारी वॉन गोलू झील। वॉन गोलू झील या वॉन झील जो कहाँ है, टर्की, तुर्की, तुर्की में है ये, और यह विश्व की सबसे अधिक खारे पानी की झील है। विश्व की सबसे अधिक खारे पानी की झील है वॉन झील जो टर्की में है। ये आप देख सकते हैं, सामने मैप है और इसमें देख सकते हैं कि लेक वॉन, तो इस तरह से ये लेक वॉन, ये आपकी वॉन झील। तो याद रखेंगे वॉन झील कहाँ पड़ती है, ये तुर्की में पड़ती है, तो याद रखेंगे तुर्की। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। मृत सागर, डेड सी, डेड सी झील जॉर्डन में है। ठीक है, जॉर्डन में स्थित है और एशिया का निम्नतम बिंदु, एशिया का जो सबसे निम्नतम बिंदु है वो यही है मृत सागर में, यानी कि जो डेड सी है यहीं पर है। विश्व एशिया का सबसे निम्नतम बिंदु, सबसे निचला बिंदु है और यह विश्व की दूसरी सबसे बड़े खारे पानी की झील है। तो देख लेंगे डेड सी, ये रही डेड सी है जो जॉर्डन में पड़ती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। टॉनले साप झील, अगली हमारी Tonle Sap झील। Tonle Sap झील कंबोडिया में स्थित है और दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। ये एशिया की नहीं है, किसकी है ये? ये दक्षिण पूर्व एशिया की है। तो याद रखेंगे दक्षिण पूर्व एशिया की है। और कहाँ पड़ती है ये? कंबोडिया में। देखिए एक बार जूम करके थोड़ा सा और देख लेते हैं अच्छे से। तो ये रही आपकी Tonle Sap झील, ये रही। कहाँ पड़ती है ये? कंबोडिया में पड़ती है Tonle Sap झील। तो याद रखेंगे। तो इस तरह से हमारी, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम अगर हमारी कौन सी झील आती है। देखिए वीवा झील बहुत इंपॉर्टेंट है। वीवा झील कहाँ पड़ती है ये? जापान में है, ठीक है। और जापान के भी कहाँ पर है ये? होन्शू द्वीप पर है। जापान है, जापान के होन्शू द्वीप पर पड़ती है वीवा झील है और होन्शू द्वीप पर पड़ती है, होन्शू द्वीप में स्थित है। और होन्शू द्वीप पर ही एक चीज़ रखेंगे, जापान की जो राजधानी है टोक्यो, वो भी हमारी होन्शू द्वीप पर ही है। तो ये देख लेंगे एक बार थोड़ा सा जूम करके और अच्छे से देख लेंगे। ये हमारा जापान का होन्शू द्वीप है और ये रही हम आपकी, यहाँ पर है ये वीवा झील, लेक वीवा लिखा है, लेक वीवा, तो ये हमारी वीवा झील है। तो याद रखेंगे जापान के होन्शू द्वीप पर है। और होन्शू द्वीप भी कैसा है ये? जापान का सबसे बड़ा द्वीप है और इसी द्वीप पर जापान की राजधानी टोक्यो भी है। देखिए ये रही टोक्यो, जापान की राजधानी टोक्यो, तो याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट झील देखते हैं हमारी बालकस झील। बालकस झील हमारी कजाकिस्तान में है, देख लेंगे कजाकिस्तान में बालकस झील है ये। और मध्य एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। ये थोड़ा क्लियर कर लेंगे कि मध्य एशिया की है, दक्षिण पूर्व एशिया की है या एशिया की है, इस चीज़ को थोड़ा सा एक बार देख लेंगे, क्योंकि यहाँ पर कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है कि कौन सी झील कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है, तो ये अच्छे से देख लेंगे एक बार। लेकिन इतना यहाँ पर ध्यान से देखेंगे कि मध्य एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो वो है हमारी बालकस झील है। कहाँ पड़ती है ये? कजाकिस्तान में पड़ती है, ठीक है, कजाकिस्तान। एक बार जूम करके देख लेते हैं, ये रही देखिए आपकी, ये कजाकिस्तान है और कजाकिस्तान में ये आपकी बालकस झील। इससे पहले हमने बात करी थी इधर ये कैस्पियन सागर है और कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के जो बॉर्डर है यहाँ पर आपको अरल सी मिला था, ये अरल सी, अरल झील।
चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं हमारी कौन सी झील आती है। आगे झील बढ़ते इशिक कुल झील। इसिक कुल झील किर्गिस्तान में है और मीठे पानी की झील है। याद रखेंगे किर्गिस्तान में है और मीठे पानी की झील है। और कहाँ पर है ये? ये किर्गिस्तान में पड़ती है। ये रही आपकी किर्गिस्तान में इशिक कुल झील। ये आपकी इशिक कुल झील है जो किर्गिस्तान में पड़ती है। और कैसी है ये? ये एक मीठे पानी की झील है। तो याद रखेंगे मीठे पानी की झील किर्गिस्तान में है इशिक कुल झील। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं हम यूरोप महाद्वीप के बारे में। देखिए एशिया महाद्वीप की जो प्रमुख झीलें थी उनमें हमने देख लिया सभी सभी देखें। कैस्पियन सागर देखा हमने, अरल सागर देखा, इसमें टोनले साप कंबोडिया के Tonle Sap देखी, और होन्शू द्वीप पर जो जापान की झील है विवा झील है उसको देखा, और बालकस झील को देखा। तो इस तरह से हमने एशिया की जो प्रमुख झीलें थी, मुख्य झीलें थी, उनको कवर कर लिया, उन्हें देख लिया है। अब हम आगे बात करते हैं यूरोप महाद्वीप की। यूरोप महाद्वीप में देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे ले, लेडोगा या लादोगा झील और एक ओनेगा झील। दोनों झीलें हैं, दोनों झीलें आसपास में ही हैं और एक साथ इनको हम क्लियर कर लेंगे। देखिए तो लेडोगा या लादोगा, लेडोगा या लादोगा झील और रूस में है। देखिए कहाँ पर है ये, रूस में है, क्योंकि अब रूस में है तो यहाँ पर होगा कि रूस तो हमारा एशिया में। तो देखिए ये रूस में जो रूस जो है उसका जो कुछ भाग है वो एशिया में पड़ता है और कुछ भाग हमारा यूरोप में पड़ता है। तो ये यूरोप का में जो एशिया का जो रूप, यूरोप में जो रूस का भाग है, रूस का जो भाग है उस उसमें पड़ती है रूस में। तो याद रखेंगे रूस में पड़ती है, यूरोप की है लेकिन कहाँ पड़ती है, रूस में पड़ती है, एशिया में नहीं है ये। और यूरोप की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो एक बार देख लें। और जो ओनेगा झील भी है यहाँ पर, देखिए थोड़ा ये, ये देखिए क्लियर हो गया होगा आपको बहुत अच्छे से, और बहुत क्लियर भी दिख रहा होगा। देखिए ये रही आपकी लेक ओनेगा, इनकी लेक ओनेगा, ओनेगा झील है आपकी, और यह है लेक ओडेगा या ओदेगा, दोनों कहते हैं। ये रूस में पड़ती है, देखिए रूस, ठीक है। और कैसी हैं ये दोनों, ये दोनों मीठे पानी की झील हैं, दोनों ही ये हमारी मीठे पानी की झीलें हैं और रूस में पड़ती हैं। और यूरोप की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील वो कौन सी है, वो है लादोगा या लेडोगा। आप देख सकते हैं कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है, दोनों में अंतर देख सकते हैं। तो यूरोप महाद्वीप की दो झीलों को देखा हमने, लाडोगा और लादोगा और ओनेगा झील। अब बात कर लेते हैं हम अफ्रीका महाद्वीप की। तो अफ्रीका महाद्वीप की जो झीलें हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनके जो फैक्ट्स हैं कुछ उनसे जो कुछ नदियाँ आकर के गिरती हैं, कुछ नदियाँ निकलती हैं, किस देश के साथ में अपनी सीमाओं को साझा करती हैं। तो इस तरह से तो सबसे पहले अफ्रीका महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप में हम पढ़ते हैं सबसे पहले विक्टोरिया झील, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या है विक्टोरिया झील? अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है कौन सी? विक्टोरिया झील। और दूसरे नंबर पर देखते हैं तो विश्व की तीसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, विश्व की तीसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील। एक फैक्ट तीसरा हमारा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, श्वेत नील। श्वेत नील नदी का स्रोत है, यानी कि जो श्वेत नील नदी है वो इसी झील से निकलती है, विक्टोरिया झील से। और एक है ब्लू नील, ब्लू नाइल रिवर है जो निकलती है ताना झील से निकलती है, जो आगे जाकर के मिल जाती है और मिलने के बाद में वो एक नील नदी बनती है पूरी। और ये एक इम्पोर्टेंट है, ये विषुवत रेखा पर स्थित है। देखिए विषुवत रेखा पर स्थित है, यहाँ से ऊपर से ये विषुवत रेखा यहाँ से गुजरती है इसके। तो पूछा जाता है कि अफ्रीका की, अफ्रीका महाद्वीप की वह कौन सी झील है जो विषुवत रेखा पर स्थित है, तो कौन सी है वो? विक्टोरिया झील है। तीन देशों की सीमाओं को स्पर्श करती है, तीन देशों की सीमा को स्पर्श करती है। कौन कौन सी करती है? देखिए सबसे ऊपर करती है युगांडा को, देखिए सबसे ऊपर युगांडा को करती है, पूरब में करती है ये केन्या को, और दक्षिण में करती है इधर ये तंजानिया को। तो तीन देशों की सीमा को स्पर्श करती है लेक विक्टोरिया, युगांडा, केन्या और तंजानिया। विषुवत रेखा इसी झील से होकर के गुजरती है और ये विश्व की तीसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। इससे पहले हमने कई झीलों को देखा, ये तीसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। और इम्पोर्टेंट है इसमें श्वेत नील, इनकी जो वाइट नाइल रिवर है वो यहाँ से निकलती है, उसका ये सोर्स है। तो देख लेंगे एक बार और क्लियर कर लें, थोड़ा सा ऊपर देखे, जूम करके देख लेते हैं। ये देखिए सबसे ऊपर युगांडा, केन्या और तंजानिया, तो इन तीन देशों की सीमा को स्पर्श करती है। और ब्लू नील नदी, ठीक है, जो श्वेत नील नदी है, उस श्वेत नील नदी है वो हमारी विक्टोरिया झील से ही निकलती है। इसके साथ में आप कई झीलों को देख रहे होंगे, जैसे लेक एडवर्ड है, लेक क्यू है, लेक अल्बर्ट है। तो इन सभी झीलों को भी हम देखेंगे, अभी आगे देखेंगे, इनके बारे में भी आगे पढ़ेंगे। तो अभी हम विक्टोरिया झील को ही देख रहे थे केवल। तो तीन देशों के साथ में अपनी सीमा को साझा करती है। विषुवत रेखा इसके यहाँ से होकर के गुजरती है, देखिए यहाँ से होकर के विषुवत रेखा गुजरती है। और श्वेत नील नदी का सोर्स भी यही है, विक्टोरिया झील। चलिए <clears throat> next देखते हैं हम अफ्रीका महाद्वीप में ही ताना झील। देखिए ताना झील पूर्वी अफ्रीका के इथियोपिया देश में स्थित है, सबसे बड़ी झील है इथियोपिया की, और नीली नील नदी का सोर्स, नीली नील नदी का स्रोत भी है। देखें थोड़ा सा जूम करके, चलिए ये देखिए, तो यहाँ पर है ये ताना झील जो इथो-, इथियोपिया में पड़ती है। ये इथियोपिया है और ये आपकी ताना झील है। और ताना झील से कौन सी नील नदी, ब्लू नाइल रिवर यहाँ से निकलती है ये, और नीचे से जो कौन निकलती है ये वाइट नाइल रिवर है जो विक्टोरिया झील से निकलती है, और आगे जा कर के सूडान में एक जगह मिल जाती हैं और वहाँ पर फिर एक बांध बनाया गया, करीबा बांध, और उसी के पास में एक झील है जिसे हम बोलते हैं नासिर झील। तो इथियोपिया में पड़ती है ताना लेक, लेक ताना। विक्टोरिया को देखा हमने, लेक ताना को देखा, इथियोपिया में पड़ती है, इथियोपिया की सबसे बड़ी झील है। दे लिए अगले नेक्स्ट आगे देखते हैं नासिर झील, अफ्रीका महाद्वीप में ही नासिर झील है। एक बार और वही मैप है क्योंकि तीनों झीलों को एक ही मैप में है, एक ही जगह पर है ये। देखिए मिस्र में नील नदी पर स्थित है, क्योंकि ये जो नासिर झील है ये कैसी झील है, ये एक मानव निर्मित झील है, इनकी मानव बनाई गई झील है। ये झील, इस झील को बनाया गया है। क्यों बनाया गया है? क्योंकि यहाँ पर एक करीबा बांध है, करीबा नहीं सॉरी आसवान बांध, मैं करीबा बोल गया, करीबा तो अफ्रीका अमेरिका में। देखिए आसवान बांध है इस पर, तो आसवान बांध है इस पर, आसवान बांध का जो पानी है उस पानी को रोकने के लिए ही उस वहाँ पर एक ये झील बनाई गई है, नासिर झील। तो ये पूछ लिया जाता है जो नासिर झील है वो किस नदी के पर बनाई गई है, किस पर बनाई गई है, तो ये नील नदी पर है और मिस्र में पड़ती है, मिस्र में इसको बनाया गया है, इजिप्ट में इसको बनाया गया है। देखिए यहाँ पर है ये, ये लेक नासिर, तो यहाँ पर ये पड़ती है क्योंकि यहाँ पर ये आकर के ये दोनों नदियाँ यहाँ पर आकर मिलती हैं सूडान में, और सूडान से फिर बन जाती है नील नदी, और यहाँ पर ही लेक नासिर बनाई गई है, और यहीं पर उससे पहले आसवान बांध बनाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं तो आगे कौन सी झील है। देखिए टंगानिका झील देखते हैं। टंगानिका झील अफ्रीका महाद्वीप की दूसरी सबसे बड़ी झील। सबसे पहले हमने पढ़ी थी विक्टोरिया को, उसके बाद में जो दूसरी सबसे बड़ी झील है वो है टंगानिका झील है, और अफ्रीका महाद्वीप की सबसे गहरी और विश्व की दूसरी सबसे गहरी झीलों में से एक है। पहली जो सबसे गहरी झील थी कौन सी थी? वो थी हमारी बैकाल झील थी, जो रूस, रूस में पड़ती है, रूस के साइबेरिया वाले क्षेत्र में पड़ती है।
और जो टंगानिका है वो विश्व की दूसरी सबसे गहरी झीलों में है और चार देशों की सीमाओं को स्पर्श करती है। कौन सी? टंगानिका झील। कौन कौन से करती है? देखिए तंजानिया, बुरुंडी, जायरे और जाम्बिया। तो एक बार मैप में देखते हैं ठीक से। देखिए देखिए इधर है, ये रही यहाँ पर, हम्म देखिए लेक टांगानिका, ये टांगानिका झील ये रही, ये टांगानिका झील है। और बुरुंडी, तंजानिया और जो चार देश हैं, जाम्बिया है और ऊपर हमारा कांगो या जायरे, इसको बोलते हैं कांगो या जायरे, ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक दी कांगो या फिर जायरे इसी को बोला जाता है। और ऊपर युगांडा है, यहाँ पर युगांडा ऊपर है जो लेक विक्टोरिया पे है, ये है आपका बुरुंडी, यहाँ पर ये बुरुंडी है ये, और ये तन, तंजानिया और नीचे से आपका जाम्बिया। तो ये चार देश इसमें अपनी सीमा को स्पर्श करते हैं टंगानिका झील से। और विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे गहरी भी है और साथ ही साथ अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। आगे देखते हैं तो आगे हमारी न्यासा या मलावी, न्यासा या मालावी झील, तो दोनों नाम एक है, न्यासा हो या मालावी हो, दोनों एक ही झील को बोला जाता है। और तंजानिया, मोजाम्बिक और मलावी की सीमा का निर्माण करते हैं, इनकी इनकी सीमा पर यह लगती है। इसी के नीचे है ये जो टंगानिका झील है, उसी के नीचे है। यहाँ पर देखिए ये रही ये ये मलावी लेक, मलावी या लेक न्यासा इसी को बोला जाता है मलावी। यहाँ पर ये मलावी है, तंजानिया है और इधर नीचे मोजाम्बिक। तो इन देशों की सीमा पर स्थित है न्यासा या मलावी झील। तो अफ्रीका की चल रही थी, अब अफ्रीका की तीसरी सबसे बड़ी झील है, अफ्रीका की तीसरी सबसे बड़ी झील है न्यासा मलावी झील। सबसे पहले हमने देखी विक्टोरिया, दूसरे पर टंगानिका और तीसरी हमारी न्यासा या फिर मलावी झील। चलिए आगे, चलिए आगे देखते हैं। देखिए एडवर्ड और एल्बर्ट झील, एडवर्ड और एल्बर्ट झील, देखिए भ्रंश घाटी की झील है। एडवर्ड जो झील है ये एडवर्ड है, ये एडवर्ड यहाँ पर है, ये एडवर्ड है, और जो अल्बर्ट है, अल्बर्ट आपकी यहाँ पर है, ये ये आपकी अल्बर्ट। तो दोनों झीलों को देखते हैं तो एडवर्ड झील जो भ्रंश घाटी की झील है युगांडा और जायरे की सीमा पर है, यानी कि युगांडा एक तरफ युगांडा है और एक तरफ जायरे, युगांडा और जायरे है। और अल्बर्ट झील जो है वो हम आपकी ऊपर अल्बर्ट है और ये भी युगांडा और कांगो यानी गणराज्य यानी कि जायरे, ठीक है, कांगो या जायरे दोनों एक ही देश को बोला जाता है। तो इधर ये आपका जायरे होता है और इधर आपका युगांडा, तो दोनों देशों की सीमा पर हैं, दोनों झीलें हैं, ये एडवर्ड है और अल्बर्ट है। याद रखेंगे सबसे ऊपर जो ऊपर है सबसे वो अल्बर्ट है और उसके नीचे एडवर्ड है, और यहाँ पर नीचे आपको देखा होगा ये आपकी विक्टोरिया झील है। तो इस तरह से ये, और इसके नीचे आपके आती है ये टंगानिका झील है, और इसी के नीचे आप देखते हैं तो मलावी या न्यासा झील को देखते हैं। तो ये थोड़ा सा क्रम है, क्रम में भी याद रख सकते हैं क्योंकि क्रम भी कई बार पूछा जाता है। आ, जैसे यूपीपीएस यूपीपीएससी है या फिर बीपीएससी है, तो इनमें इनका क्रम को पूछा जाता है कि ऊपर से उत्तर से दक्षिण में सजाइए या पूरब से पश्चिम में बताइए। तो इस तरह से झीलों को उनको पूछा जाता है। तो क्रम भी याद रखेंगे कौन सी कहाँ से कैसे पड़ती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम वोल्टा झील। वोल्टा और चाड। देखो वोल्टा झील अफ्रीका की सबसे गहरी कृत्रिम झील है, यानी कि मीठे पानी की झील है। और कैसी है ये? कृत्रिम झील है, ठीक है, सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और घाना में है इस तरह। देखिए घाना में है ये, ये देखिए यहाँ पर ये रही, ये घाना है, तो घाना में है ये कौन सी लेक वोल्टा, ये लेक वोल्टा है, घाना में है और एक कृत्रिम झील है। याद रखेंगे एक कृत्रिम झील है और एक मीठे पानी की झील है, कृत्रिम और मीठे पानी की झील है। अग, नेक्स्ट अगली देखते हैं हम चाड झील। तो चाड झील अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। ये सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और चाड में स्थित है। चाड देश जो है ये चाड है और यहीं पर है ये लेक, ये रही देखिए ये लेक चाड, तो ये चाड है, तो याद रखेंगे चाड, चाड देश में ही पड़ती है और अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आती है हमारी तुर्कान झील और असल झील। तुर्कान और असल झील, असल झील जो आपकी जिबूती में पड़ती है और जो तुर्कान झील है वो आपकी केन्या, इथियोपिया और सूडान की सीमा पर। देखिए तुर्कान झील, पहले पढ़ते हैं हम तुर्कान झील, तो भ्रंश घाटी की झील है। देख लीजिए भ्रंश घाटी की झील है तुर्कान झील, भ्रंश घाटी की झील है और केन्या, इथियोपिया और सूडान की सीमा बनाती है। तो तीन देशों की सीमा पर है ये। सीमा जरूर याद रखेंगे क्योंकि परीक्षा में पूछा जाता है कि कौन सा देश किस झील के किनारे है या झील के, के साथ में अपनी सीमा को साझा करता है। तो ये देख लेते हैं एक बार, थोड़ा सा मैं जूम कर लेते हैं मैप को और एक बार और अच्छे से देख लेते हैं। देखिए तो देखिए ये आपका केन्या है, नीचे केन्या हो गया, इधर इथियोपिया हो गया और आपका ये ये सूडान है आपका, ये साउथ सूडान है। तो सूडान इन देशों के साथ में अपनी सीमा को ये साझा करता है। कौन सी ये लेक है, कौन सी लेक तुर्कान, और इसको एक रुडोल्फ, रुडोल्फ झील भी इसको बोला जाता है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे लेक रुडोल्फ, तो रुडोल्फ झील भी इसके कहते हैं, और लेक तुर्कान यानी कि तुर्कान झील या रुडोल्फ झील, तो इसी का नाम है ये। नेक्स्ट देखते हैं आपकी असल झील है आपकी हमारी असल झील, असाल झील, ये रही आपकी असाल झील है। और कहाँ पर है ये? ये जिबूती में है। देखिए जिबूती में है लेक असाल। जिबूती आपका जिबूती देश है। ये जिबूती कौन सा है? ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका के देश हैं ये सभी। जिबूती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। असाल झील को हमने देखा, अब देखते हैं मवेरू झील और करीबा झील। देखिए दोनों यहीं पर हैं। देखिए कांग मवेरू, मवेरू झील कांगो एवं जाम्बिया की सीमा पर स्थित है। देखिए जाम्बिया और कांगो की सीमा पर है मवेरू झील। तो देखिए ये है आपकी लेक मवेरू, इधर आपका Democratic Republic of the Congo या जायरे है, और एक तरफ इधर का ये आपका जाम्बिया, ये इधर यहाँ से जाम्बिया पड़ता है पूरा देश। तो इन दोनों देशों के सीमा पर स्थित है मवेरू झील और एक आपकी करीबा झील, लेक करीबा। लेक करीबा <clears throat> देखिए लेक करीबा, ये करीबा झील है। और अभी करीबा, हाँ पीछे मैंने भी बता दिया था कि अमेरिका का नाम शायद बोला था मैंने कि अमेरिका में स्थित है। नहीं, अमेरिका में नहीं है ये, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। अभी मुझे एकदम से याद आया कि मैंने शायद उसमें अमेरिका बोल दिया था जब हम असवान बांध के बारे में बात कर रहे थे नासिर झील के पास में, तो वहाँ पर हम करीबा बोल दिया था, लेकिन करीबा और अमेरिका शायद बोल दिया था, कुछ मेरे ध्यान है। लेकिन ये करीबा कहाँ है? अफ्रीका में, महाद्वीप का ही, अफ्रीका महाद्वीप में है ये। तो देख लेते हैं, देखिए करीबा झील, करीबा झील जो है देखिए आपकी जाम्बिया, और नीचे देखिए नीचे ऊपर आपका जाम्बिया है, ये जाम्बिया है, और नीचे जिम्बाब्वे, दोनों देश हैं, दोनों देशों की सीमा पर, एकदम सीमा पर है ये, ये आपकी लेक करीबा है, ठीक है। और ये जल की मात्रा देखिए, जल की मात्रा, जल की मात्रा के मामले में दुनिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है, सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। और करीबा बांध झील के पूर्वोत्तर छोर में स्थित है और जाम्बिया और जिम्बाब्वे दोनों के लिए विद्युत शक्ति का एक प्रमुख स्रोत भी है। तो याद रखें जो करीबा बांध है वो कौन सी नदी पर है? करीबा नदी पर ही, करीबा झील पर है, इसी झील पर स्थित है ये करीबा बांध। और दोनों देश जो जाम्बिया और जिम्बाब्वे हैं, इनके लिए विद्युत शक्ति का एक मुख्य स्रोत है, प्रमुख स्रोत है, जहाँ से इसको विद्युत सप्लाई की जाती है।
तो मवेरो झील को देखा हमने और करीबा झील को देखा। वो देखते हैं कि अक्सर जो हमारी झीलें हैं ये अफ्रीका महाद्वीप की कंप्लीट हो चुकी हैं। चलिए देखते हैं अभी कोई रह रही है। हाँ, कंप्लीट हो चुकी है हमने तो अफ्रीका की महाद्वीप की, एशिया को देख लिया हमने, यूरोप को देखा और अब देख लेते हैं हम अफ्रीका को देखा। अब देखते हैं हम उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका की जो झीलें हैं उनको हम थोड़ा सा अलग से देखेंगे। देखिए सबसे पहले हम कनाडा की जो झीलें हैं उनको देखते हैं। जो उत्तरी अमेरिका जो महाद्वीप है उसमें जो कनाडा है, कनाडा की झीलों को देखते हैं एक बार। तो कनाडा की झीलों को देखते हैं तो इसमें देखिए कनाडा में स्थित सभी झीलें मीठे पानी की झीलें हैं। देखिए ये बात क्लियर करेंगे, जितनी भी झीलें हैं ये सभी मीठे पानी की झीलें हैं जो उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तृत हैं क्रमशः। देखिए इनका क्रम भी इसी तरह से हमने लगाया है ताकि याद भी रहें। सबसे ऊपर देखिए ग्रेट बियर झील, ग्रेट बियर झील है और तट पर रेडियम शहर स्थित है। यह पूछिए, यह याद रखना, तट पर रेडियम शहर स्थित है ग्रेट बियर झील। नेक्स्ट दूसरे नंबर पर उसके नीचे आते तो ग्रेट स्लेव है, उसके नीचे आते हैं तो अथाबास्का झील पड़ती है और उसके नीचे फिर आप देखते हैं चौथे नंबर पर तो रेंडर झील है और पांचवें नंबर पर विनीपेग झील है। अथाबास्का जो झील है इसको याद रखनी, यूरेनियम सिटी यहाँ पर स्थित है। यूरेनियम सिटी पूछा जाता है कई बार, इससे इससे प्रश्न बना है कि यूरेनियम सिटी जो है वो किस झील के तट पर स्थित है, तो ये कई बार पूछा गया है। तो ये अथाबास्का झील पर में है जो कनाडा में स्थित है। और नीचे विनीपेग झील, विनीपेग झील में क्या है, यह है कनाडा की सबसे बड़ी झील है, कनाडा की सबसे बड़ी झील है और इसी के तट पर विनीपेग शहर है जिसे विश्व की गेहूं की मंडी भी बोला जाता है। विश्व की गेहूं की मंडी भी इसी को बोला जाता है, विनीपेग शहर को। तो एक बार थोड़ा सा हम मैप को जूम कर लेते हैं और तब देखते हैं। तो देखिए सभी झीलों को देख लेते हैं हम। देखिए अब होगा आपको थोड़ा क्लियर हो रहा होगा, चलिए और थोड़ा क्लियर देख लेते हैं। चलिए इससे ज़्यादा नहीं होगा जूम। देखिए सबसे पहले हमने देखा ग्रेट बियर झील, तो ग्रेट बियर झील ये आप ग्रेट बियर झील है जो नंबर एक पर यहाँ पर है, ये ग्रेट बियर झील, ग्रेट बियर झील को देखा। उसके बाद में ग्रेट स्लेव झील, ग्रेट स्लेव झील की दूसरे नंबर पर, तीसरे पर हम देखा लेक अथाबास्का यूरेनियम सिटी इसी के किनारे पर है। और उसके बाद में नीचे देखा हमने रेंडियर झील और फिर देखा हमने विनीपेग झील। ये तो इस तरह से क्रम से है, ऊपर ग्रेट बियर झील, नीचे slave great slave, great Athabasca, great और उसके बाद में रेंडियर झील और उसके बाद में देखते हैं हम विनीपेग झील। तो ये पांच झीलें हैं जो उत्तर से दक्षिण तक में इसी तरह से क्रमशः हैं, तो इनका क्रम भी याद रखेंगे। तो ये कनाडा की सब की झीलें हैं।
तो ये कनाडा की झीलें हैं। <clears throat> ये कनाडा की झीलें को देखा। अब देख लेते हैं हम अमेरिका की झीलें में, और अमेरिका की जो सबसे इम्पोर्टेंट झीलें हैं वो हैं महान झीलें, ग्रेट लेक। ग्रेट लेक्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये जो झीलें हैं पांच झीलों का एक समूह है, पांच झीलों का एक समूह है। और जो सुपीरियर झील, मिशिगन झील, ह्यूरन झील, इरी झील और ओंटारियो झील, इनको हम एक एक करके अलग अलग देखेंगे। तो अभी हम देख लेते हैं कि उत्तर से दक्षिण में है ये। तो सुपीरियर झील, मिशिगन झील, ह्यूरन झील, इरी और ओंटारियो झील। तो ये पांच झीलों का एक ग्रुप है, पांच झीलों का एक समूह है जिसे महान झीलों के नाम से बोला जाता है, कहते हैं महान झीलें। चलिए आगे देखते हैं। तो ये थोड़ा बड़ा देखिए, यहाँ पर मैप हमने बढ़ा लिया है ताकि आपको थोड़ा क्लियर भी रहे। तो महान झीलों में सबसे पहले बात करते हैं हम सुपीरियर झील की। तो विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी झील है। ठीक है, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील और विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो पहले हमने कैस्पियन सागर को देखा, वो सबसे बड़ी झील है विश्व की, और उसके बाद में तो सेकंड नंबर पर देखते हैं तो सुपीरियर झील है। तो सुपीरियर झील ग्रेट लेक्स है, ग्रेट लेक्स में सबसे ऊपर है ये। उसके बाद है नीचे मिशिगन झील। तो मिशिगन झील आपकी ये मिशिगन झील नीचे ये मिशिगन झील है, और इसके जो एक फैक्ट है यह है कि ये जो झील है ये पूरी की पूरी झील है यूएसए में ही पड़ती है। बाकी जितनी भी झीलें हैं यूएसए और कनाडा की सीमा पर स्थित हैं, चाहे उसमें हम सुपीरियर झील की बात कर लें या फिर हम लेक ह्यूरन की बात कर लें या फिर एंटोरियो की या फिर इरी की। तो ये जो चारों झीलें हैं ये चारों झीलें कनाडा और यूएसए यानी कि अमेरिका की सीमा को साझा करती हैं। लेकिन जो मिशिगन झील है वो केवल केवल पूरी तरह से यूएसए में ही स्थित है। तो ये रखेंगे। और इसी झील के किनारे पर जो शहर है शिकागो, वो इसी झील के किनारे पर देखें, यहाँ पर शिकागो है। चलिए थोड़ा सा जूम कर लेते हैं एक बार, ये देखिए, देखिए तो मिशिगन झील यहाँ पर है। बाकी सारी जो झीलें हैं कनाडा और यूएसए के साथ में अपनी दोनों सीमाओं को साझा करती हैं ये सभी। लेकिन लेकिन जो मिशिगन झील है वो केवल यूएसए में पड़ती है, और जो शिकागो शहर है वो केवल वो भी लेक मिशिगन यानी कि मिशिगन झील के किनारे पर स्थित है। तो दोनों महान झीलों में से हमने दो के बात बार दो के बारे में बात कर ली, सुपीरियर और मिशिगन। उसके बाद में आप करते हैं लेक ह्यूरन के बारे में बात करते हैं, लेक ह्यूरन को देखते हैं। और चलिए लेक ह्यूरन, तो लेक ह्यूरन लेक ह्यूरोन है, लेक ह्यूरोन झील उत्तरी अमेरिका की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और सू नहर सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से जोड़ती है। देखिए यहाँ पर आपको मैप में भी दिख रही दिख रहा होगा, यहाँ पर देखिए ये वाइट सा, तो यहाँ पर ये देखिए लेक ह्यूरन और ये इस तरह से यहाँ से ये लेक इरी। तो यहाँ पर ये कौन सी झील है? ये सू झील है, सू सॉरी सू नहर है ये, जो सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से जोड़ती है। सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से देखें यहाँ से ये इस तरह से ये ये एक नहर है और एक नहर यहाँ पर है। तो <clears throat> ये जो नहर को जोड़ते हैं लेक ह्यूरन को लेक सुपीरियर से जोड़ती है, तो सू नहर है ये। और इरी झील है, इरी झील जो है इरी नहर को जोड़ती है किससे? इरी नहर, इरी जो झील है वो ह्यूरन को जोड़ती है, किससे जोड़ती है? वो जोड़ती है इरी नहर से। तो यहाँ पर ये इरी नहर है, ये आपकी शू नहर, ये आपकी इरी नहर है। और वेलेंड नहर, वेलेंड, ये वेलेंड नहर यहाँ पर ये वेलेंड नहर है। तो तीनों आपस में इस तरह से जुड़ी हुई हैं ये पानी के द्वारा ही, क्योंकि ये पूरा एक समूह है, क्योंकि इसका जो पानी है वो सभी जुड़ा हुआ है पूरा। तो ह्यूरन झील उत्तरी अमेरिका की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील और सू नहर सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से जोड़ती है। आगे बात करते हैं हम इरी झील के बारे में। तो इरी झील का ये आपकी second third number fourth number पर आपकी इरी झील है और ह्यूरन को इरी से इरी झील जोड़ती है। तो इन दोनों को जो जोड़ती है कौन जोड़ती है? इरी झील इसको जोड़ते हैं। तो याद रखेंगे, इनसे भी प्रश्न बनते हैं। और एक महत्वपूर्ण जो इम्पोर्टेंट जो फैक्ट है इसका ये है कि इसके जो इरी झील है इसके ही तट पर एक शहर है, डेट्रॉइट शहर, डेट्रॉइट नगर स्थित है, जो मोटर गाड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। तो डेट्रॉइट भी वो लेक इरी के ही, लेक इरी जो है उसके किनारे पर स्थित है। और इसके तट को विंडसर यानी कि कनाडा नगर स्थित, इसके कनाडा का डेट्रॉइट कहते हैं। तो कौन सा है? चलिए देखिए, ये देखते यहाँ से, ये रहा आपका डेट्रॉइट शहर, यहाँ पर डेट्रॉइट नगर जो लेक इरी के तट पर ही स्थित है। चलिए आगे आगे बात करते हैं ओंटेरियो की। तो ओंटेरियो झील, देखिए इरी को ओंटारियो से वेलेड नहर जोड़ती है। तो वेलेड नहर जोड़ती है कहाँ से? यहाँ से ये वेलेड नहर जोड़ती है इस तरह से, ये यहाँ से वेलेड नहर इसको आपस में जोड़ती है लेक इरी और लेक ओंटेरियो को। तो ये महान झीलें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में जो भी टॉपिक है, जो भी पॉइंट लिखे हुए हैं सभी को याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे कई बार प्रश्न बनता है और कई परीक्षाओं में इनसे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो ग्रेट लेक्स को हमने देखा, ग्रेट लेक महान झीलों को देखा। अब देखते हैं हम दक्षिण अमेरिका की झीलों को। तो दक्षिण अमेरिका की झीलें हैं, उसमें सबसे पहले हम देखते हैं टिटिकाका झील। देखिए टिटिकाका झील जो पेरू, पेरू में स्थित है और कहाँ पर है? देखिए ये एंडीज पर्वत पर है। और एक सबसे महत्वपूर्ण है इसकी ये जो है नौ नौगम्य झील है, यानी कि इस पर इसमें नाव चलाई, नाव चलती हैं, सबसे ऊंची है, इसकी सबसे ऊंची नौगम्य झील है। देखिए बोलीविया और पेरू की सीमा पर एंडीज पर्वत पर स्थित है। तो सबसे पहले टिटिकाका झील बोलीविया, देखिए बोलीविया, ये बोलीविया, ये पेरू है, इन दोनों की सीमाओं पर स्थित है। और किस पर है ये एंडीज पर्वतमाला, ये जो एंडीज पर्वतमाला इस तरह से नीचे तक जा रही है, ये इस पर है। और विश्व की सबसे ऊंची मीठे पानी की झील है और साथ ही विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील है। तो टिटिकाका झील हम कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में है, पेरू और बोलीविया की सीमा पर एंडीज पर्वतमाला पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखें पोपो झील। पोपो झील, यह झील जो है बोलीविया में है, बोलीविया देश में है। और ये भी कहाँ पर है? ये भी एंडीज पर्वत पर स्थित है और एक मीठे पानी की झील है। तो ये पोपो झील, ये आप यहाँ पर है पोपो झील, जो पूरी तरह से बोलीविया में है और एंडीज पर्वत पर स्थित है। तो दक्षिण अमेरिका की ये दोनों झीलों को देखा हमने, पोपो झील देखी और हमने एक झील देखी थी, कौन सी एक झील देखी हमने पेरू की और इसकी झील पर टिटिकाका झील को देखा। और चलिए आगे देखते हैं मराकाइबो झील, मराकाइबो झील, इसे हम बोलते हैं मराकाइबो झील, यानी कि मराकैबो झील। मराकाइबो झील पूरी तरह से कहाँ पर ये वेनेजुएला में स्थित है। देखिए वेनेजुएला है, ये वेनेजुएला में स्थित है और दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है। देखिए यहाँ पर है, ये दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है और वेनेजुएला में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं हम, अब देखते हैं हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की झीलों को देखते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की भी दो से तीन झीलें हैं जो महत्वपूर्ण हैं। एक आयर झील है, एक ताओपे झील है। तो देखिए ताओपे झील जो है ये एक क्रेटर झील है, यानी कि ज्वालामुखी के कारण यहाँ पर इसका निर्माण हुआ है और न्यूजीलैंड में सबसे खूबसूरत झीलों में से एक है। ठीक है, सबसे खूबसूरत झीलों में से एक है, न्यूजीलैंड में है। ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की है, लेकिन कहाँ पर है ये? न्यूजीलैंड में है, क्योंकि न्यूजीलैंड कहाँ ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का ही हिस्सा है और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ही ये पड़ता है। चलिए अगली झील देखते हैं ऑस्ट्रेलिया के, एक है ठंडा लेकर लेक आयरे, लेक आयरे या फिर लेक आयर झील भी इसको बोला बोलते हैं। और ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है जो दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में है और सबसे कम यानी कि निम्नतम बिंदु है, सबसे कम यानी कि निम्नतम बिंदु है। और टोरेंस झील जो भी ये भी दक्षिण अमेरिका सॉरी दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। तो दोनों झीलों को हम देख लेते हैं, आगे ऊपर नीचे हैं ये। ये देखें थोड़ा मैप को हम, ये रही लेक टोरेंस, ऊपर नीचे लेक टोरेंस है आपकी और ऊपर आपकी लेक इरा। और थंडर और लेक इरा जो झील है इस पर ही हमारा एक थंडर लेक आयरे उद्यान भी, राष्ट्रीय उद्यान भी जो उद्यान है वो भी हमारा इसी पर है।
तो दोनों झीलों को हमने इसमें देखा, लेक आयरे झील और लेक टोरेंस झील जो दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में पड़ती हैं। और ऑस्ट्रेलिया की सबसे जो बड़ी जो झील है वो कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी खा, बड़ी खारे पानी की झील यह हमारी ठंडा लेक आयरे या फिर आयर, आयर झील, आयर झील भी इसको बोला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं हम। अब देखते हैं हम अंटार्कटिका, ये हमारी लास्ट है अंटार्कटिका की। अंटार्कटिका की केवल एक ही झील है जो, जो भी है वो है आपकी वोस्तोक झील। तो वोस्तोक झील जो आपकी अंटार्कटिका में पड़ती है, यहाँ पर ये वो अंटार्कटिका में देख सकते हैं आपकी वोस्तोक झील। तो इस तरह से हमने पूरे महाद्वीपों के, सभी महाद्वीपों की झीलों को देखा है। इसमें हमने केवल बात नहीं की है तो केवल भारत के बारे में बात नहीं की है, क्योंकि भारत के बारे में हम जो भी पूरी जो झीलें हैं वो हम एक साथ अगली वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर हमको पूरी तरह से जो विश्व की प्रमुख झीलें हैं उन सभी झीलों को देखा। Edward, Albert, Tanganyika, Nyasa, Africa में नासिर झील को देखा, अफ्रीका की ताना झील, विक्टोरिया झील और ओनेगा, इशिकुल झील जो किर्गिस्तान में है, बालका झील जो कजाकिस्तान में पड़ती है, विवा झील जापान के होन्शू द्वीप पर है, Tonle Sap जो द कंबोडिया में है, और मृत सागर ये जॉर्डन में पड़ती है, एशिया का निम्नतम बिंदु है, वॉनगोलू झील जो पूरी तुर्की में है, बैकाल झील सबसे गहरी झील है, कहाँ पर है? रूस में पड़ती है और साइबेरिया वाले क्षेत्र में। अरल सागर दो राज्यों, दो देशों के राज की सीमाएं लगती हैं इस पर, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। सिर दरिया और आमू दरिया नदियों का मुहाना भी इसी में है। और ये आपकी कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। तीन पांच देशों की सीमा इस पर लगती है। और यहाँ पर एक, तो इस तरह से हमने पूरे विश्व की इतनी सारी झीलों को हमने देख लिया है और सभी झीलों को हमने पूरी तरह से क्लियर कर लिया है। और तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ बताना, कमेंट करके बताना कि कैसा लगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना चैनल को, और साथ में अपने फ्रेंड्स दोस्तों को, जो भी ग्रुप्स हैं सभी ग्रुप्स में आपको इसे शेयर करना, ताकि प्रिपरेशन करने वाले जो बच्चे हैं वो उनको थोड़ा इससे लाभ ले सकें, उनका बेनिफिट हो जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसकी जो पीडीएफ है, पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल अगर आपने हमारा ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल पर Exam Study Classes सर्च करेंगे, वहाँ पर आपको चैनल मिलेगा और नीचे जाकर के ज्वाइन कर लें। और ज्वाइन करने पर आपको वहाँ पर हमारी पहले भी पीडीएफ हैं कंपटीशन से, और सभी क्विज हम डेली क्विज रखते हैं जो करंट अफेयर से होते हैं, सब्जेक्ट वाइज भी होते हैं, और ज्वाइन कर लें उसको और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और को कैसी लगी ये वीडियो, बहुत कैसी लगी है वो ज़रूर कमेंट में, में बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। तो चलिए फिर अगले मिलते हैं, हम भारत की प्रमुख झीलों के बारे में बात करेंगे अगली वीडियो में।
चलिए।